हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु राव और आप सभी का स्वागत है RituRaoMyRecipes की किचन में। आज हम बना रहे हैं आंवले का अचार। यह आंवले का अचार आप कम से कम दो से तीन साल तक के अच्छे से रख सकते हैं और ये कभी ख़राब नहीं होगा। तो उसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले लिया है आधा के जी आंवला और आधे के जी आंवले को हम करेंगे स्टीम। तो स्टीम करने के लिए यहाँ लिया है मैंने एक बर्तन लिया है जिसमें पानी डाल दिया है और पानी डालने के बाद में उसमें मैंने स्टील का एक स्टेनर लिया है और स्टील के स्टेनर में आंवला धोकर इसमें हम स्टीम कर लेंगे। तो स्टीम करने के लिए मैंने जो स्टेनर है स्टेनर को ढक दिया है और आंवला उसमें अच्छे से स्टीम हो जाएगा। तो हम दस मिनट के लिए इसे स्टीम करना है। आप देख सकते हैं जिस तरीके से इसमें से भाप निकल रही है, इसी भाप में हमें इसे पका लेना है और इसे तब तक पकाएंगे हम जब तक कि इसकी फाँकें अलग नहीं हो। और दस मिनट काफ़ी होते हैं इसके लिए, तो दस मिनट तक इसे भाप में पका लेंगे। और दूसरी साइड हमने रख दिया है सरसों का तेल और सरसों का तेल मैंने यहाँ ढाई सौ ग्राम यूज़ किया है। उसे हमने गर्म करने के लिए रख दिया है और इसे अच्छा कड़ा गर्म कर लेना है हमें। और यहाँ जो हम मसाला यूज़ कर रहे हैं, मैं बेड़ेकर का रेडीमेड मिक्स मसाला यूज़ कर रही हूँ। हमें इसमें अदर भी कुछ मिक्स करना पड़ेगा, बट ये जो होता है ये आधे के जी के लिए ढाई सौ ग्राम का मसाला होता है। और ये आप चाहे लाल मिर्च का अचार हो आ, या आम का अचार हो, जो भी आप अचार बनाएं उसमें इसे यूज़ कर सकते हैं। तो हमने इस पैकेट को खोल लिया है, इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो प्लेट में निकाल लिया है हमने इसे। आप देख सकते हैं, अगर आप इसमें राई की दाल मिक्स करना चाहते हैं या आमचूर पाउडर अदर में मिक्स करना चाहते हैं तो आप अदर स्पाइसेस भी इसमें डाल के मिक्स कर सकते हैं जो हम अचार में यूज़ करते हैं अक्सर। तो यहाँ हमारा तेल भी अच्छे से कड़ा गर्म हो चुका है। हम इसे फ्लेम ऑफ कर देते हैं और ठंडा करने के लिए रख देंगे। और दस मिनट हो चुके हैं यहाँ, तो आंवला भी अच्छे से स्टीम हो चुका है। आप देख सकते हैं फाँके कहीं कहीं से आ, बिल्कुल अलग हो चुकी हैं, यानी इसकी कलियाँ अलग हुई हैं। तो हम इसे भी ठंडा कर लेते हैं और इसकी कलियां अलग कर लेंगे। और अगर आपको लगता है कि आंवला अभी भी आपको मतलब अच्छे से पका नहीं है तो और आप पाँच मिनट के लिए उसे स्टीम कर सकते हैं। तो हम इसे ठंडा करके इसकी फाँकें अलग कर लेंगे, यानी कलियां अलग कर लेंगे। तो यहाँ मैंने इसकी कलियां अलग कर ली हैं और नेचुरली जितनी मोटी होती हैं बस उतना ही हमने रखा है, इसे काटा नहीं है बीच से, यानी पतला नहीं किया है। तो इसे हम थोड़ा देर के लिए हवा में सुखा लेंगे। तो मैंने आंवले की कलियों को पंखे के नीचे सुखाने के लिए रख दिया ताकि उसका मॉइस्चर निकल जाए। और तेल भी हल्का ठंडा हो चुका है और हमने मसाला भी प्लेट में निकाल लिया है। इसमें हम डाल देंगे नमक। मुझे इसमें थोड़ा सा नमक कम लगता है, इस वजह से मैं नमक इसमें डाल रही हूँ। बाकी अदर ये मसाला बहुत टेस्टी होता है, इसलिए मैंने ये फर्स्ट टाइम इसे यूज़ किया है। और अब इसमें हम डाल देंगे तेल। तो तेल हम थोड़ा थोड़ा करके डालना है।
तो थोड़ा थोड़ा तेल कर डालेंगे इसमें और इसका एक पेस्ट सा तैयार कर लेंगे। तो तेल में सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। तो इसी तरीके से हम थोड़ा थोड़ा तेल डालेंगे और मसाला मिक्स करते चलेंगे। अगर आपको इसमें जो सरसों की दाल यानी राई की दाल कहते हैं वो डालना है, ताकि मतलब आंवले के ऊपर दिखाई पड़ दिखाई पड़ना चाहिए, इसलिए आपको डालना है, तो आप उसे ऐड कर सकते हैं। और उसी वक्त ऐड करना है जिस वक्त हम नमक ऐड किए थे इसमें। तो मसाला बनके रेडी है। हम आंवले की कलियों को ले आते हैं। तो आंवले की कलियों का मॉइस्चर काफ़ी सारा कम हो चुका है और हमने जो ये मसाला तैयार किया था इसके ऊपर डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करते वक्त भी ध्यान रखना है हमें इसमें पानी का जो आ, कुछ भी क्वांटिटी नहीं होना चाहिए, इसलिए हमने इसे पंखे के नीचे थोड़ा सा सुखा लिया था ताकि आंवले का मॉइस्चर कम हो जाए। और आप जब भी कोई बर्तन यूज़ करें बिल्कुल साफ़ बर्तन यूज़ करना है अचार बनाने के लिए। धोकर उसे अच्छे से सुखा लेना चाहिए धूप में, उसके बाद ही वो बर्तन यूज़ करें। तो यहाँ मसाला काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसे भरने के लिए एक भरनी का यूज़ करेंगे। तो भरनी यहाँ मैंने ली है कांच की। तो आप जो भी कंटेनर यूज़ कर रहे हैं, अगर आप कांच का यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा अचार के लिए। और उसे हमने अच्छे से गर्म पानी से धो के धूप में सुखा लिया है और सुखाने के बाद इसे साफ़ कपड़े से अच्छे से अंदर से पोंछ लिया है। और अब इसमें डाल देंगे अचार। और अचार हम चम्मच की मदद से इसमें अच्छे से भर लेंगे। तो इसमें अचार हमने भर लिया है। और अब जो किनारों में मसाला लगा हुआ है उसमें हाथ नहीं लगाना है, तो हमने टिश्यू पेपर लिया है और टिश्यू पेपर से उसके किनारे साफ़ कर लेंगे। और कभी भी अचार को आप हाथ से नहीं निकालना है, साफ़ चम्मच यूज़ करना है। तो हमने इसमें भर लिया है और जो ऑयल हमने बचा हुआ ऑयल था वो ऊपर से थोड़ा डाल दिया है ताकि ये ऑयल में डूबा रहे। और इसे अभी हम कम से कम तीन से चार दिन तक धूप में रखेंगे ताकि इसमें मसाले अच्छे से मिल जाए और आंवला और भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा धूप में रखने की वजह से। तो बचा हुआ अचार भी हम दूसरी बोतल में भर लेंगे और दोनों अचार की बोतल को धूप में रख देंगे।
तो बन के रेडी है हमारा आंवले का अचार। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और पसंद आती है तो लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें और और भी नई रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन का प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में। Thank you for watching.